हेलो गाइस, नमस्कार, स्वागत है आपका अपना channel BR,UP Vandana kitchen में। तो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं दो तरह का चटपटा सा हेल्दी और टेस्टी स्नैक्स की रेसिपी। हाँ गाइस, पोहा मटर बनाएँगे या matar poha कर सकते हैं, अलग अलग भी बनाएँगे। दो तरह का पोहा तैयार करेंगे, नाश्ता तैयार करेंगे हम। एक ही चीज़ से झटपट बन जाएगा आपका। तो चलिए बनाते हैं और दिखाते हैं क्या क्या चीज़ चाहिए इसे बनाने के लिए। तो सबसे पहले कढ़ाई में डालेंगे ज़रा सा तेल और हम चिप्स, ये होममेड चिप्स है, इसे डाल के तल के निकाल लेंगे। हमारे रेसिपी में इसका काम आएगा गाइस। तो सबसे पहले चिप्स को भून के निकाल लेना है। आप चाहे तो थोड़ा और तेल डाल सकते हैं, बट मैं, मुझे थोड़ा ही भूनना था, बस ज़रा सा, तो मैंने ज़रा सा तेल डाला है। और इसे भून के निकाल लेंगे एक प्लेट में गाइस। जितनी आपको ज़रूरत हो इस, इस हिसाब से आप चिप्स ले सकते हैं या मार्केट का भी चिप्स ले सकते हैं। तो मेरे पास होममेड चिप्स था, घर पे बनाया हुआ चिप्स था, घर का आलू का चिप्स है, तो मैंने इसी का यूज किया है। आपके पास ना हो तो मार्केट का यूज करें। तो इसे चिप्स को भून के निकाल लेना है गाइस। देख सकते हैं मैंने भून के निकाल लिया, जितनी मुझे ज़रूरत थी उतनी मैंने तैयार किया है। अब इसी तेल में, इसी कढ़ाई में डालेंगे आधा छोटा चम्मच राई और लहसुन डालेंगे, मिर्ची डालेंगे, तीन से चार मेरा हरा मिर्ची है। तीखा आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा, तीखा मैं अपने अकॉर्डिंग रखूँगी। और इसे हाफ भूनना है, इसे भून लेंगे। भूनने के बाद हमें चाहिए एक प्लेट पोहा, सूखा पोहा है, इसे फटक बीन के साफ़ कर लेंगे। इसे धोना नहीं है, बिना धोए बनाना है। सूखा वाला पोहा है, मैंने बताया था सूखा पोहा बनाएंगे आज हम, चटपटा सा स्नैक्स बनाएंगे। तो जब हमारा फ़ौरन जल जाएगा तो अपना पोहा डालेंगे। पोहा हम चार आदमी के लिए बना रहे हैं, उसी हिसाब से बनाइएगा आप, आपको जितनी बनानी हो उस हिसाब से बनाइएगा। तो मैंने चार आदमी के हिसाब से लिया था। तो पोहा को डाल के अच्छे से मिक्स करते हुए उसमें नमक स्वाद अनुसार डाल लेंगे। अगर और कोई मसाला आप डालना चाहते हो तो डाल लेंगे, बट मैंने कोई मसाला नहीं डाला, सिर्फ नमक ही डाला है, क्योंकि अभी हमारा मटर भी भुनेगा। तो नमक को डालते हुए पोहे को अच्छे से भूनना है, चिवड़े को अच्छे से भूनना है। इसे चिवड़ा भी बोलते हैं गांव देहात में, और शहरों में इसे पोहा बोला जाता है। तो हमारे गांव में इसे चिवड़ा बोलते हैं। तो इससे अच्छे से भून के निकाल लेना है, कच्चा नहीं रहना चाहिए। जब ये भून जाता है तो बहुत अच्छे से हाथ से मिसने पर पूरा पाउडर जैसा, पाउडर सॉरी पाउडर नहीं, टुकड़ों में बट जाता है, पूरा मिस जाता है ये। तो चेक कर लें एक बार आप इस तरह से, या थोड़ा सा निकाल के बाहर खा के इसे चेक कर लें। तो हमारा पोहा हो गया भून के रेडी, चिवड़ा बन के, इसको चिवड़ा का भूजा भी बोल सकते हैं आप। तो चिवड़ा भून के हो गया है रेडी। इसे निकाल के एक थाली में रखेंगे, कढ़ाई में डालेंगे। उसी कढ़ाई में एक चम्मच तेल और डालेंगे, छोटा चम्मच तेल डालना है। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं। उसमें डालेंगे दो हरी मिर्ची हरी मिर्ची डालने के बाद उसमें डालेंगे दो लहसुन की कलियाँ काट के। दो लहसुन की कलियाँ डालेंगे, इसे थोड़ा सा भूनना है गाइस। जब ये थोड़ा सा भुन जाएगा तो इसमें डालेंगे एक छोटा साइज़ का प्याज। प्याज ले लेना है और प्याज को डाल के हाफ़ भूनना है। एक मिनट के लिए लमसम, बस ज़्यादा इसको कुक नहीं करना है, हल्का भूनेंगे। और इसी वक्त डालेंगे हम इसमें अपना मटर। मटर मैंने पूरा ढाई सौ ग्राम के लमसम लिया है, हरा वाला मटर है, इससे छोड़ा के धो लिया है मैंने। और मटर को डाल के उसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। आधा छोटा चम्मच मैंने लाल मिर्ची का पाउडर लिया है, आज थोड़ा सा मैंने दो से तीन पिंच हल्दी लिया है। और इन सभी चीज़ों को डालते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। चाहे तो इसमें कोई पाउडर वाला मसाला भी आप ऐड कर सकते हैं या आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, बट मैंने कोई मसाला नहीं डाला है। और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए ढककर पकाएँगे गाय। ढककर पकाएँगे तो मटर जल्दी कुक हो जाता है। और इस बीच बीच इसमें इसे चेक भी करते रहेंगे, चलाते रहेंगे ताकि जो प्याज है तली में चिपक के जले ना और हमारा मटर कुक भी हो जाए। तो इसे ढक ढक कर पकाना है। हर दो मिनट पे, एक मिनट पे इसे चलाते भी रहेंगे कि मटर चिपके ना। और लास्ट में जब आपको लगे कि हमारा मटर गल चुका है, पक चुका है, तो उसे हाथों से दबाते हुए चेक करेंगे। जब वो हाथों से दबाएँगे तो अच्छे से मिस जाएगा, मसल जाएगा, तो समझिए आपका मटर हो चुका है। तो देख सकते हैं मेरा मटर हो गया है, कुक हो चुका है। तो इसे अच्छे से चेक कर लीजिएगा ताकि कोई डाउट ना रहे। जब अच्छे से दाबने, हाथों से दबाने से दब जाए तो समझिए कि आपका मटर हो चुका है। तो गाइस मेरा मटर हो चुका है, मैंने गैस को कर दिया है ऑफ। और डालेंगे इसमें हरा धनिया। हरा धनिया डालते हुए अच्छे से इसे मिक्स करेंगे, चलाएंगे और इससे करेंगे साइड लगाएंगे हम प्लेट। तो देख सकते हैं मैंने प्लेट ले लिया है, एक प्लेट में मैंने मटर डाला है और एक साइड में पोहा डाला है। और कुछ अलग से मैंने सिर्फ मटर का स्नैक्स तैयार किया है। तो मटर के स्नैक्स में डालेंगे थोड़ा सा चिप्स, थोड़ा सा हरा प्याज और थोड़ा सा ये गांठ वाला प्याज वो डालेंगे, थोड़ा सा धनिया डालेंगे और चिप्स तोड़ के डाल के ये खाने में इतना टेस्टी, इतना मज़ेदार होता है कि गाइस पूछे नहीं। एक बार आप बना के ट्राई कीजिएगा। तो इसी तरह से हम अपना दूसरे तरह का प्लेट लगाएंगे। तो देख सकते हैं मैंने अपना दूसरा प्लेट भी लगा लिया है गाइस। एक ही प्लेट में डाला है थोड़ा सा पोहा, एक प्लेट में मैंने मटर भुना हुआ डाला है और पोहे पे डालेंगे थोड़ा सा मटर, थोड़ा सा चिप्स और लगाएंगे थोड़ा सा प्याज और थोड़ा सा धनिया। अपने मटर पे भी चिप्स थोड़ा सा लगा लेंगे, प्याज डालेंगे, धनिया डालेंगे। तो गाय इसे अलग अलग भी खा सकते हैं। तो गाइस आज का मेरा ये स्नैक्स की रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस तरह की कोई भी वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन जाए आपके पास और उस रेसिपी का लुत्फ़ उठा सके गाइस। तो गाइस ऐसे ही बने रहिए वीडियो पे, वीडियो को पूरा पूरा वॉच कीजिएगा। गाइस मेरा चटपटा सा झटपट बन जाने वाला matar poha का snacks रेडी है।
तो गाइस देख सकते हैं ये कितना मज़ेदार और टेस्टी है। एक एक बाइट जब खाएँगे तो आपको मज़ा आ जाएगा गाइस। तो इस तरह से बना के आप सुबह के नाश्ते में बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, शाम के नाश्ते में भी बना सकते हैं, चाय के साथ इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं फ्रेंड। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है, हैवी भी है। आप हल्की फुल्की भूख में भी बना के इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। पोहा का, मटर का, आप चाहे तो सिर्फ़ मटर का बना लें या सिर्फ़ पोहा बना लें या दोनों बना के इंजॉय करें गाइस। चाय के साथ इंजॉय करें, अपने फैमिली को खिलाएँ, अपने फ्रेंड को खिलाएँ। और हम दूसरा प्लेट आएँगे सिर्फ़ पोहे वाला तो जो मैंने मटर भून के रखा था थाली में, उसमें डालेंगे अपना मटर। दूसरे तरह का अपना नाश्ता तैयार करेंगे, स्नैक्स तैयार करेंगे। तो मटर डाल लिया और डालेंगे ढेर सारा चिप्स तोड़ते हुए उसमें, और उसमें डालेंगे प्याज। प्याज आप चाहे तो ज़्यादा डाल सकते हैं, और डालेंगे धनिया, चाहे तो हरी मिर्ची भी ऊपर से आप डाल सकते हैं एक दो काट के, अगर आप पसंद करते हो खाना तीखा तो, क्योंकि मिर्ची आपके पोहे में भी है और मटर में भी है, तो उसका ख्याल रखिएगा। और इन सभी चीज़ों को डालते हुए अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है गाइस। और मिक्स करने के बाद हम लगाएंगे इसे प्लेट में। तो गाइस ये इतना मज़ेदार है, इतना टेस्ट इतना टेस्टी बन के आता है, एकदम लाजवाब। एक बार बनाएंगे, बना के इस तरह से खाएंगे तो एकदम खुश हो जाएंगे, आपकी फैमिली खुश हो जाएगी गाइस। तो बनाइए और लुत्फ़ उठाइए। तो फिर मिलेंगे ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा और मेरे वीडियो को।